रेट बटन को दबाईए और सब्सक्राइब की जन्रोट एक चैनल को और साथे साथ इस बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए हमारा वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो वालकाव फ्रेंज और आप सभी के एक बार फिर से सभा अडरिट एक चैनल पर फिर इस वीडियो पूँर में आपको बताना है समसंग यह कुछ डिवाइस ऐसी है जिन में जो इने एफ़ोटी अपडेट्स आये हैं यहां पर सबसे पहला जो डिवाइस है वह है Samsung Galaxy J72015 model जी यहाँ पर Samsung J72015 को एक नहा F40 update मिला है और update की जो फाइल है वो 22 MB के आसपास की है और इस update में क्या कुछ नहां मिला है इस update को update करने के बाद में जो आपको April 2018 का security page मिल जाएगा जो की तोड़ा पुराना है बट मेरे हिसाब से Samsung जिस तरीके से अपनी 2015 models की devices को update कर रहा है तो यह काफी अच्छी बात है यहाँ पर आप सभी के मन में सवाल लोटर होगा कि Samsung J52015 को update कब मिलेगा सो यहाँ पर Samsung J52015 को update मिल चुका है सुदी अरेविया में और बहुत चलिन इंडिया में आ जाएगा और जैसे J52015 के लिए अपडेट आता है तो आपको उसकी information भी आपको मार्चनल पर मिल जाएगी यहाँ पर जो अपडेट है वह Samsung Galaxy J2 Pro के लिए है यहाँ पर Samsung J2 Pro को जो एक नया F40 अपडेट मिला और यहाँ पर अपडेट की जो फाइल है 264 MB का हसपास की है काफी बड़ा अपडेट मिला है Samsung J2 Pro को हाला कि मतलब J2 2016 की को information नहीं है और यहाँ बात करते हैं कुछ नया मिलने के तो इस अपडेट को अपडेट करने के बात में जो आपको जून 2018 का security page मिल जाता है जो कि latest security page है तो यह काफी बड़ी good news है Samsung J2 Pro users के लिए latest security page मिला है उनको फ्रेंज यहाँ पर जो अपडेट है वह Samsung Galaxy A6 Plus के लिए तो यहाँ पर Samsung A6 Plus को भी जो एक नया F40 अपडेट मिला है और यहाँ पर भी आपको पर जो अपडेट है वह एक application है जो कि है एस पावर प्लेनिंग तो यहाँ पर Samsung ने जो है एस पावर प्लेनिंग का जो है आपडेट दे दिए क्योंकि यहां पर कुछ प्रॉब्लम्स आरे थी जैसे कि आप जो इसको पावर प्लेनिंग यानिके पावर सेविंग मौड के पास इसे यूज नहीं कर पारे तो तो उस प्रॉब्लम को जो है Samsung ने फाइनली इस अपडेट के तुरू जो है सॉल्फ कर दिया मैं इसको अपर अलग से वीडियो बनाने की सोच रहा था बट बना नहीं पाया फिर यहां पर अगर आप कोई भी आपको सिंपली गूगल प्ले स्टोर पर से जाकर पावर प्लेनिंग को अपडेट करना है और उसके बाद में इसको प्रॉपर तरीके से यूज करते हैं पर इस चाहां पर अपडेट है Samsung के इंटरनेट ब्राउजर का अलग यह जो अपडेट है यानि कि Samsung इंटरनेट ब्राउजर को जो अपडेट है हर दो से तीन दिन में आता ही रहता है फिर परस्टनली मैं जो क्रॉम को यूज करता हूं मैं इंटरनेट ब्राउजर यूज नहीं करता है Samsung का अगर आप यूज करते हैं तो अपडेट कर लिजेगा आपके वीडियो काफ़ाद पसना आपके वीडियो चले लगे तो लाइक किजिए और शेड किजिए नहीं तो सब्सक्राइब कीजिए गा मैं मलता हूं पाकी किसी यसी अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में सुझी नहीं नेक्स वीडियो साइंग आट